गिरगाल जब से आई है तो मेरे घर में इंकम आ गई है और इससे मैं बहुत खुशू कर में आप इतनी कमाई आप कर रही है जी ज़रा दादेगरी बढ़ गई होगी फिराजना तो नहीं हो गया है मोधी जी ने घर में जगड़ा करवा दिया आप तो बड़ा स्टार्ट जब दूखों की एक दवा गिरगाए जब बहुत बहुत धनिवाद सर के आज हमको जिसके हमकी अनुभूती भी नहीं थी कि सर आप से हम मुलाकात कर सकते हैं आप हम भाई हम बहनों को यहां बुलाएं और आप से प्रते तो गाय मिली उसका आनद नहीं है सर गाय के ही गाय है जिसकी ही साज्यानिस दे सर हम यहां पर आ और सर गिर गय मिलने से सर हम तो आत निर्वर्त हुआ है उसके सांस शल्षी का इसा आप मैसे किसी का विचान आया कि अपने गाय के साफ सेल्फी ले जी सर हम लोग लिये है ले लिए जी सार, सर हमारे बच्चे ना जाते हैं, उनसे अपनी बाते सेर करते हैं, उसको साल आते हैं, उसके गले लपड मलब मिल जाते हैं आपने हमें गीर गाय दिया, उसके लिए आपको बहुत बहुत थान्यवाद हमारे गीर गाय साब, रोज लगभग सत्र से अठारे केजी दूद देती हैं अठारा केजी? अचा हमारा गुजरात में मने नियम बनाया था, कि किसी पूरुस को पैसे मद दो दूद के महिला को सीधा मिलना चाहिए, यहां शुरू क्याग नहीं किया अचाहिए, मैं आज भोलकर के जा रहा हूँ, अभी आपके अकाउंट में है, दूद का पैसा महिलाओ के अकाउंट में ही जाएगा, किसी पूरुस के अकाउंट में नहीं जाएगा, फिर ऐसा तो नहीं हो गए, मोधी जी ने घर में जगड़ा करवा दिया और सजी जो बोनस का पैसा आता है, मैं उससे गोबर खरिती हूँ, और बर्मिंग खाथ का, अच्छा वो काम सुरू किये है, बर्मिंग खाथ बनाती हूँ, हमारी बर्मिंग खाथ महिन्य का लगभग 40-50 कुंटल जो है, तयार होता है, उससे मैं मार्केट में सेल करती अरे वाँ, आप तो बड़ी, आप तो बड़ा स्टार्ट अप कराती हूँ, जो पाम बड़ा है, बहुत ही बहुत ही शुभ हूँ, उनके आने से एक, उनकी गिरगाय आने से 14 साल के बाद हमारे यहां बचड़ी हूई, जिने हम प्यार से हनी बनी कहते हैं, वाँ, हमारी मे मेरे पास कोई गाय नहीं थी, और मेरे पास पहली गीर गाय आई, और इसके पहले मैं बहुत सर परिसान भी रहती थी, मेरे यहां परिवारी कार्थिक तंगी भी चलती थी, आया दिन मेरे घर में दुरगटनाय होती थी, अब यह ऐसा कुछ नहीं है सर, सब गव माता के अस से 9000 रुपए, पहले कितना मिलता था, कुछ नहीं का, सर, पहले कुछ था ही नहीं तो मिलेगा कहां से, गर में आप इतनी कमाई आप कर रही है, आप की ज़रा दादेगी बढ़ गई होगी, अब महिलाओं को जो आप ससकती करण की और ले जा रहे हैं सर, उसके लिए भी मै मैं आप की थैंक्फूल हो, आप जो गिर गाये हैं बहुत अच्छी है, मतलब परिवार की फैमिली मेंबर बन गई है, जी परिवार की फैमिली नंबर बन गया, और मेरे जो दादा जी है, मतलब उनको दो बेटे हैं, बोलते हैं कि मेरे तीन बेटे हैं, जो की एक गिर गाय दूजराब के लिए हमें मैंने पजाब के मुख्यमंद्री से पादल साथ तो उन्हों ने मुख्यमंद्री गया तब तो मैं राजिलीती में नहीं था लेगें ऑफ और उनसे अच्छा परिच्या था तो उन्हों मुझे कांग मुझे घीरगाय चाहिए आप लद्दे जी तो मैंने उनको पांच घीरगाय जी तो एक पार हम सम्मुक्रमंतिरों का भोजन था उन्होंने का भई ये गुजराप्त के लोग ऐसे हैं इनकी गाय भी ऐसी है जोना क्या हुआ उन्हें किसको मारती नही तो मेरे यहां बाणने के लिए जगा नहीं था जगा नहीं था उसको मैं रोड पर बांधी जगा उसके पले था लेकिन पंद्रा बजिस से वह इस्टे पड़ा था मुकजमा भी चल रहा था जब गीरगाय आई तो मैंने उनसे प्राथना के हे माता कम सकम आप अपने लिए सुलब कराई ये इस जमीन का जगडा संत कराई उस जगडा भी समाफ्त हो गया पहली बात पर बहुत खुशी कि जाता था मेरे पैर से चला भी नहीं जाता था मैं सोचे कि अपतो ही गाय आ गई हम इनकी सेवा कैसे करेंगे दवा बहुत हुआ डाक्टर बोले आपरेशन कर करने के लिए कमर का वह भी नहीं करवाई जब आई उनका दूद का सेवान करने लगे दवा भी बंद हो गया मेरा मरज भी खतम हो गया है जो की गीरगाय आई तो सब दुखों की एक दवा गिरगाय जब से आई है तो मेरे घर में इंकम आ गई है और इससे में बहुत कि आपको मालूम है सरकार एक मौ पका खुर पका बिमारी होती है उसके वेक्षिनेशन के लिए सरकार पैसे खर्च करती है यह डेरी भी करती है तो वेक्षिनेशन रेगुलर करवाना चाहिए करवाएंगे चालिए जब से वो गीरगाय है तो अच्छा दूद भी उसका है और बच्चे डरते भी नहीं है और यह उसका दूद और गी दोनों ही बहुत पॉर्स्किक है जैसे पैरों में दर्द या कैल्सियन की कमी होती थी तो यह बहुत अच्छा था और पहले हम लोग गाउं में दूद देते थे तो बाल्टावला 25 या 26 रुपे लिटर देता था लेकिन हम लोग बनास डेरी में देते हैं तो यह 42 या 45 रुपे तक जाए तो इससे क्या हुआ मेरी आमदनी बढ़ गई हमने एक गाय और रख लिए अब में गाउं में और लोगों के बीच में बात्चित हो रही है भी लोगों के अच्छा लग रहा है कुछ मोदी जी अच कर दो कर दो भात्चित है झाल झाल